हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। Bihar Forest Guard तथा Bihar Forester का ये सामान्य हिंदी के लिए टेस्ट तीन है, जिसमें महत्वपूर्ण मैं 20 क्वेश्चन कराता हूँ आपको। इससे पहले दो टेस्ट करा चुका हूँ और जब तक आपका एग्ज़ाम ख़त्म नहीं हो जाता तब तक मैं 20 टेस्ट कराने वाला हूँ और ये टेस्ट नंबर तीसरा है। तब सभी क्वेश्चन को आपको ध्यान से देखना है और साथ में क्वेश्चन भी लगाते चलना है और जो भी solution बताते हैं उसे भी ध्यान से सुनना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि छह ध्वनि किसके अंतर्गत आती है? तो छ हुआ, त्र हुआ या ज्ञान हुआ, ये आपको जो ध्वनि आता है ये संयुक्त वर्ण के अंतर्गत आता है। ये मैं आपको थ्योरी करा चुका हूँ, आपको सभी सामान्य हिंदी का उसका प्लेलिस्ट भी बन चुका है, तो वो ज़रूर देख लीजिएगा। अगर वो देख लेते हैं तो ऐसे सभी क्वेश्चन आप आराम से लगा लेंगे। तो पहले के आंसर ए हो जाएगा, जैसे कि Bihar Forester में आपका दस क्वेश्चन आएगा यहाँ से सामान्य हिंदी से, और Bihar Forest Guard में बीस क्वेश्चन आएगा सामान्य हिंदी से, ठीक। तो इसको अगर आप चाह रहे हैं कि सभी के सभी क्वेश्चन सही हो तो आपको थ्योरी जरूर देखना होगा, तब टेस्ट भी लगाइएगा। क्वेश्चन नंबर दो है कि बेइंसाफी में प्रयुक्त उपसर्ग है। बेइंसाफी में प्रयुक्त उपसर्ग, उपसर्ग और प्रत्यय मैं पहले भी बता चुका हूं आपको। उपसर्ग वो होता है जो शब्द के पहले लगता है और प्रत्यय वो होता है जो शब्द के बाद में लगता है, ठीक, और उसका शाब्दिक अर्थ बदल देता है। तो उपसर्ग बोल रहे हैं इसके शब्द के पहले, तो इंसाफी में बे लग गया है तो ये क्या बन चुका है, बेइंसाफी बन चुका है, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, टू का बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन देखिए कि शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। इसमें शुद्ध वर्तनी का चयन करना है आपको कि शुद्ध तरीका से कौन लिखा हुआ है। इसमें क्वेश्चन ध्यान से देखना है। कुमुदिनी लिखा जाता है, क्या बोला जाता है, कुमुदिनी बोला जाता है, ठीक। तो ये ऐसे लिखा जाता है, ठीक। ये देखिए थोड़ा रफली लिख दिए, यहाँ पर ये हो जाएगा ए इसका आंसर, ठीक। थ्री का आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए कि प्रत्युपकार का सही सही संधि विच्छेद क्या होगा। सही संधि विच्छेद आपको बताना है, प्रत्युपकार का सही संधि विच्छेद क्या होगा। संधि से रिलेटेड एक से दो क्वेश्चन दे देता है, ठीक। तो यहाँ पर देखिए प्रतिधन उपकार, ये क्या हो जाएगा, प्रत्युपकार का सही धन संधि विच्छेद हो जाएगा, ठीक। प्रतिधन उपकार, ठीक। इसे जोड़ नहीं पढ़ा जाता कि देखिए ऐसे ये है तो इसे धन पढ़िए, क्योंकि आप सामान्य हिंदी पढ़े, सामान्य हिंदी में आप जोड़ नहीं बोल सकते, जोड़ या प्लस, बहुत लोग प्लस बोल देते हैं तो वो गलत हो जाता है। आपसे अगर कोई पूछे कि इसका प्रत्युप प्रत्युपकार का सही संधि विच्छेद क्या होगा, तो आपको क्या बताना है, प्रति और धन बताना है। इसे क्या बोला जाता है, धन बोला जाता है, ठीक। और उपकार, तो प्रतिधन उपकार होता है प्रत्युपकार का सही संधि विच्छेद। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि भाषाई आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन हुआ था। भाषा के आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन हुआ था, ये आपको बताना है, ठीक। यहाँ पर जो हो जाएगा, ये सबसे पहले जो गठन हुआ था आंध्र प्रदेश का गठन हुआ था भाषाई आधार पर। ये क्वेश्चन पूछा हुआ था इसलिए मैं आपको ले लिया। तो फाइव के आंसर क्या हो जाएगा, आपका सी हो जाएगा। मैं आपको बता दूं कि आंध्र प्रदेश से ही एक नया राज्य भी कटकर पे आपको 2014 में 2 जून 2014 को बना था, तेलंगाना, ठीक। अभी जो राज्यों की संख्या देखिएगा तो 28 राज्य हो गए हैं और 8 केंद्र शासित राज्य हो चुके हैं। ये याद रखिएगा, जम्मू कश्मीर को आपको जम्मू कश्मीर और लद्दाख दो केंद्र शासित राज्य बना दिया है। जम्मू कश्मीर विधानसभा के साथ केंद्र शासित राज्य है, वहाँ विधानसभा भी है, जैसे कि दिल्ली में विधानसभा है, पांडुचेरी में विधानसभा है, केंद्र शासित राज्य होते हुए भी। तो ये याद रखिएगा। फाइव के आंसर क्या हो जाएगा, सी। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए कि पाप पुण्य में कौन सा समास है। पाप पुण्य लिखिए, सबसे पहले पाप पुण्य लिखिएगा, पाप पुण्य एक दूसरे की ये विपरीत है, ठीक। या माता पिता हुआ या आपको भाई बहन हुआ, बीच के आई, बीच में हाइफन भी आता है, तो ये कौन सा समास में आता है ये आपको बताना है। तो ये एक दूसरे से देखिए, एक दूसरे से जब विपरीत होना दोनों शब्द, जैसे पाप और पुण्य, एक पाप और पुण्य एक दूसरे से क्या विपरीत है, तो ये क्या हो जाता है, ये हो जाता है द्वंद्व। इसमें द्वंद्वात्मक मिस की एक तरह से बोला जाता है ना, द्वंद्वात्मक युद्ध चल रहा है, ठीक। तो मिस की ये द्वंद्व समास हो जाएगा, ये पाप और पुण्य जो हो जाएगा द्वंद्व समास हो जाएगा, ठीक। द्वंद्व समास में और द्विगु समास में कंफ्यूजन होता है। द्विगु समास में संख्यावाचक शुरू में आता है, बस इतना जान लीजिए। द्विगु, द्विगु में इसकी आपको दो आ रहा है, द्विगु दो आ रहा है, में इसकी संख्यावाचक आ रहा है, में इसकी सब, सबसे द्विगु में होगा पहले संख्यावाचक विशेषण, उसका भी मैं आपको क्वेश्चन ले लिया हूँ कि आपका कंफ्यूजन दूर हो जाए। तो सिक्स का आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन है कि नवग्रह, देखिए अब आ गया नवग्रह। नवग्रह में कौन सा समास है ये आपको बताना है, नवग्रह में कौन सा समास है। तो जो नवग्रह है इसमें समास कौन हो जाएगा, तो इस ये हो जाएगा आपको द्विगु समास, द्विगु। यहाँ पर देखिए द्वंद्व के बाद द्विगु, ऊपर मैंने आपको कराया द्वंद्व, ठीक, ऊपर ये जो था ये द्वंद्व था, ये था कौन, द्विगु समास था, ये याद रखिएगा, द्विगु समास इसे बोला जाता है, जिसके आपको जिन शब्द के शुरू में जो है संख्यावाचक विशेषण आ जाता है, जो पूर्व पद होता है एक उत्तर पद होता है, तो पूर्व पद संख्यावाचक विशेषण होता है तो वो आपको द्विगु समास होता है। जैसे कि नवग्रह, जैसे चौराहा, जैसे ये सब जो होता है ये सब आपको द्विगु समास में आएगा, ठीक, ये याद रखिएगा। सेवन के आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, वकील किस भाषा का शब्द है, मैंने आपको बताया था, अगर नहीं देखे तो वीडियो देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट बना हुआ है सारा, उसमें वीडियो है। देशज विदेशज तत्सम तद्भव, तत्सम जो संस्कृत से डायरेक्ट आ चुका है हिंदी में, तद्भव जो संस्कृत का बिगड़ा हुआ रूप हिंदी में उपयोग हो रहा है, देशज जो हमारे देश में ही बोला जाता है, विदेशज जो विदेश से आकर हिंदी में बोला जाता है, ठीक। तो ये जो है इसमें वकील किस शब्द के अंतर्गत आता है, तो ये विदेशज शब्द के अंतर्गत आता है, और विदेशज में भी ये कौन से शब्द से है, पूछता है क्वेश्चन बार बार, तो ये अरबी है। वकील क्या है, अरबी शब्द है, ठीक, वकील जो है अरबी शब्द है। एट के आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि इनमें जातिवाचक संज्ञा कौन सी, जातिवाचक संज्ञा बताना है आपको, पूरे जाति का बोध होता हो जातिवाचक संज्ञा, ठीक, तो ये आपको बताना हो, ये आपके सामने ऑप्शन मैं दे दे रहा हूँ, ये देखिए। तो इसमें क्या हो जाएगा, इसमें जातिवाचक संज्ञा जो हो जाएगा ये आंसर डी हो जाएगा, लड़का जो होगा लड़का लड़की, ये सब जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आता है। समूहवाचक संज्ञा के अंतर्गत सेना उना आ जाएगा, ठीक, तो ये याद रखिएगा। जो संज्ञा का जगह पर इस्तेमाल किया जाता है उसे हम लोग सर्वनाम बोलते हैं, ये भी याद रखिएगा। नौ के आंसर क्या हो जाएगा, डी। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, सामान्य वर्तमान काल का उदाहरण है, इसमें से बताना है कि कौन सामान्य वर्तमान काल का उदाहरण है, ठीक। तो सामान्य वर्तमान काल का जो उदाहरण है, ठीक, ये आपको टेंस में मैंने जब काल पढ़ाया था तो उसी समय बताया था। वह कलकत्ता जाता है, सामान्य क्रिया वो कलकत्ता जाता है, लग रहा है कि ये स्वाभाविक होगा, मैं इसकी एक पहले से होगा नहीं, पहले से ये आपको करते हैं, ठीक। तो वो कलकत्ता जाता है, ये क्या हो जाएगा, सामान्य वर्तमान काल में आ जाएगा, ठीक। अगर ऐसे देखा जाए तो तीन प्रकार के काल होते हैं सामान्य, इसकी ऐसे देखा जाए तो एक वर्तमान काल होता है जो कि अभी चल रहा है, एक भूतकाल होता है जो कि बीत गया ऐसे, और फिर भविष्य काल होता है जो कि होने वाला है, ठीक, ये आपको काल में होगा। और काल जो भी है ये समय पर डिपेंड करता है, ये भी याद रखिएगा। तो दस के आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि दर्प का प्रवाची शब्द है, प्रवाची और विपरार्थक से दो दो आते हैं क्वेश्चन।
दर्प दर्प का प्रवाची शब्द क्या है ये आपको बताना है। तो दर्प का प्रवाची शब्द जो होता है ये अहंकार होता है। दर्प का प्रवाची शब्द क्या होता है? अहंकार, ठीक। ग्यारह के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह है कि घर का प्रवाची शब्द है। घर का प्रवाची शब्द क्या है? ऑप्शन ए में दिया है नग, दूसरा में दिया है ऑप्शन बी में दिया है निकेतन, ऑप्शन सी में दिया है विहार और ऑप्शन डी में दिया है इला। तो घर का जो प्रवाची शब्द होता है ये होता है निकेतन, निकेतन होता है, ये याद रखिएगा। बारह के आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, उर्वर का विलोम शब्द है। उर्वर, खेत उर्वर होता है ना, तो उर्वर का विलोम शब्द है ये आपको बताना है। उर्वर का विलोम शब्द क्या होता है? तो ये ऊसर होता है। उर्वर का विलोम शब्द उर्वर, उर्वर, ऊसर, ये आपको एक दूसरे के विलोम शब्द है, ठीक। तो ये याद रखिएगा, तेरह के आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि चिरंजन का विलोम शब्द है। चिरंजन, चिरंजीवी भवा, आशीर्वाद मिलता है ना, चिरंजीवी भवा, किसी को प्रणाम करते हैं या कभी सुने होंगे तो ये चिरंजीवी भवा मिलता है। मिस की क्या होता है इसका? चिरंजीवी की मिस की एक टाइप का अमर वाला जो आपको मिलता है कि इसका होता है नसवर। विलोम शब्द क्या हो जाएगा? नसवर, ठीक, ये याद रखिएगा। तो चौदह के आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, क्वेश्चन नंबर पंद्रह की जो सदा दूसरे पर संदेह करता हो, जो सदा दूसरे पर संदेह करता हो उसके लिए आपको कौन सा एक शब्द होगा ये आपको बताना है, क्योंकि वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन जैसे इंग्लिश में आता है वैसे हिंदी में भी आता है, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। तो जो सदा दूसरे पर संदेह करता हो उसे क्या बोला जाता है? उसे बोला जाता है शंकालु। शंका नहीं दूसरे पर लोग करते रहते हैं तो उसे बोला जाता है शंकालु। तो पंद्रह के आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह है, जो किए गए उपकारों को मानता हो, जो किए गए उपकारों को मानता हो उसके लिए एक शब्द बताइए। जो किए गए उपकारों को मानता हो वो हो जाएगा कृतज्ञ। कृतज्ञ नहीं होता है, हम आपके कृतज्ञ हैं, मीन्स कि हम आपके उपकार मानते हैं, ठीक। तो ये आपको हो जाता है, ठीक। तो ये हो जाएगा सोलह के आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि मखमली जूते मारना का अर्थ क्या है? मुहावरा लोकितिया का क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन आता है यहाँ से। कोई बोल मखमली जूते मारना, ठीक, मखमली जूते समझ रहे हैं ना। तो मखमली जूते मारने का अर्थ क्या होता है ये पूरा अच्छे तरीके से आप जानते होंगे कि मी, मीठी बातों से लज्जित करना। बात तो मीठा होगा लेकिन इतना लज्जित कर देंगे मीठी मीठी बोलकर, वही मखमली जूते से मारना, ठीक। तो इसका हो जाता है मीठी बातों से लज्जित करना। सत्रह के आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, उधो का लेना ना माधो का देना, ये तो आप अक्सर घर में सुनते होंगे ना, उधो का लेना ना माधो को देना। ये आपको क्या होता है इसका मतलब बताइए, सोच लीजिए। इसकी अपने काम से काम का मतलब रखना, ठीक, ये आपको हो जाएगा डी, अपने काम से काम का मतलब रखना, ठीक। तो ये हो जाएगा अठारह के आंसर डी हो जाएगा, उधो का माधो वाला, उधो का लेना माधो का ना देना। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि ईदगाह, देखिए ईदगाह कहानी नहीं पढ़े हैं तो यूट्यूब पर बहुत से वीडियो उपलब्ध है, शॉर्ट में भी आप सुन सकते हैं, लेकिन बहुत ही मस्त कहानी है ये ईदगाह प्रेमचंद्र का, ठीक। तो इन किसका कहानी है, रचनाकार है प्रेमचंद्र है इनका, और बहुत ये प्रसिद्ध इनकी कहानी है ईदगाह, ठीक। जरूर एक बार पढ़िएगा, अगर बचपन में पढ़े हो तो ठीक है, अ, मतलब स्कूल टाइम में, अगर नहीं पढ़े हैं तो एक बार जरूर पढ़िएगा, ये आपको पढ़ना चाहिए, इससे आपको बहुत अच्छा जानकारी मिलेगा, जिससे कि आप, आप अपने एग्जाम की तैयारी में आगे भी लग सकते हैं और आपको सामाजिक स्थिति के बारे में पता चलेगा, और घर की स्थिति के बारे में पता चलेगा, गरीबी के बारे में पता चलेगा, कैसे लोग, तो ये जरूर पढ़िएगा। अब मुझे तो अच्छा ही लगता है, ठीक। तो उन्नीस का आंसर हो जाएगा बी।
क्वेश्चन नंबर बीस है कि भारत में सबसे अधिक बोले जाने वाली भाषा कौन सी है? ये आपका लास्ट क्वेश्चन है कि भारत में सबसे अधिक बोले जाने वाली भाषा कौन सी है। देखिए आपके सामने सभी ऑप्शन है, ठीक, तमिल, हिंदी, बंगाली, तेलुगु। तो इसमें आंसर क्या हो जाएगा? भारत में सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा जो हो जाएगा ये हो जाएगा हिंदी। हिंदी सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा है और भारत की राज्य भाषा भी हिंदी है, ये भी याद रखिएगा। आर्टिकल तीन सौ तिरालीस से लेकर आर्टिकल तीन सौ इक्यावन तक इसके बारे में आपको भाषा के बारे में संविधान में उल्लेख किया गया है, ये भी याद रखिएगा। तो ये क्वेश्चन था। क्वेश्चन अच्छा लगा तो याद कीजिए, इस क्वेश्चन अच्छा लगा तो लाइक, मीन्स की लाइक कीजिएगा वीडियो का, और कोई भी मन में डाउट है तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।